आजादी का अम्रित महोट्स आजादी का सफर आकाश्वणी के साथ भारत का गौरव शाली स्वेतंतरता संग्राम आधूनिक विशु के महांतम संघर्षों में से एक है आकाश्वणी समचार आपके लिए प्रति दिन इस संग्राम की एक जलक लेकर आता है आज से ठीक सौ साल पहले चार फरवरी 1922 को चौरी चौरा की घटना हुई थी गांधी जी ने एक अगस्त 1920 को असायोग आंदोलन शुरू किया था आंदोलन ने अगली देड़ साल में जैसे जैसे गती पकड़ी देश भर में बड़ी संख्या में कार्यकरता सक्रिय हो गए जन्वरी 1922 में गोरखपूर कॉंग्रेस कमिटी और खिलाफत कमिटी ने किसानों से विदेशी सामान बेचने वाली दुकानों पर धरने का नेत्रतु करने का आग्रे किया पुलिस ने विदेशी कपड़ों का वैपार का विरोध कर रहे कारेकरताओं को रोकने की कुशिश की इस घटना से इस्थाने लोगों में रोश फैल गया चार फरवरी को चौरी-चौरा कस्बे में लोग जमा हो गए और चौरी-चौरा थाने के नस्दिक मुंडेरा बाजार में धरना देने के लिए निकल पड़े पुलिस ने जब गोलिया चलाई तो प्रदर्शन कारियों का गुस्सा जुआला मुखी के तरहा फूट पड़ा प्रदर्शन कारियों ने पुलिस पर जम कर हमला बोला भीड ने थाने में आग लगा दी 23 पुलिस कर्मियों की मौत हो गई और पुलिस की काफी संपत्ती नश्ट हो गई इस घटना से आहत होकर महत्मा गांधी ने असहयोग आंदूलन को रोकने का फैसला किया जिसे अंततय बारे फरवरी 1922 को रोक दिया गया 24 घटना के लिए ब्रिटिश प्रशासन ने 200 से अधिक प्रदशन कारियों पर मुकदमा चलाया उनमें से 6 के पुलिस हिरासत में मौत हो गई 8 महीने के लंबे मुकदमे के बाद 132 लोगों को मौत की सजा सुनाई गई थी इस फैसले पर गंभीर प्रतिक्रिया होई थी जिसके बाद इलहाबाद उचन्यायले ने अपने फैसले को संचुधित किया और 19 को मौत की सजा 110 को आजीवन कारवास और 6 को लंबे कारवास की सजा सुनाई इन शहीदों के सम्मान में इस स्थल पर आज शहीद स्मारक खड़ा है देश के इन वीर सपूतों को हम नमन करते हैं आज हम रास्टरवादी नेता म.A. अयंगर को भी याद करते हैं इनका पूला नाम मदभूशी अनंत सायानाम अयंगर था इनका जन्म चार फरवरी 1891 को आध्यात्मिक शहर तिरुपती के पास तिरुचनूर में हुआ था अयंगर बहुत छूटी आयू में ही स्वतंतरता आंदूलन में शामिल हो गई थे वे अपने ग्रही राज्य में भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रिस के प्रमुक व्यक्तियों में से थे गांदी जी के असायोग के आहवान पर अयंगर ने 1921-22 के दोरान अपनी वकालत छोड़ दी 1940 और 1944 के बीच आयंगर को पहले व्यक्तिगत सत्याग्रह अभियान और बाद में भारत छोड़ो आंदूलन में भाग लेने के लिए लगभग तीन साल के कैद हुई थी जब जीवी मावलंकर को विधाई कारियों के लिए समविधान सभा के अध्धक्ष्ट के रूप में चुना गया तो अयंगर को इसका उपध्धक्ष बनाया गया 1952 में जब पहली लोकसभा का गठन किया गया तो अयंगर उपाध्यक्षपत के लिए सब की पसंद थे जीवी मावलंकर के आकस्मिक निधन के बाद अयंगर को 8 मार्श 1956 को लोकसभा की अध्यक्षता करने के लिए सर्वस्तम्मती से चुना गया था पहली लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में अपने संक्षित कारेकाल के दोरान अयंगर ने स्वयम को संसदिये जीवन में उच्च परमपराओं का योग्य उतराधिकारी साबित किया इस प्रकार आयंगर दूसरी और तीसरी लोक सभा में भी सर्व सम्मत से सदन के अध्धक्ष बने 1962 में उन्होंने बिहार के राजेपाल के रूप में सेवा करने के लिए अध्धक्ष पद से इस्तिफा दे दिया आयंगर शिक्षा के क्षेत्र में भी सक्रिय रहे अपने पूरे जीवन में उन्होंने संस्कृत और भारती संस्कृती के अध्ध्यन और प्रचार में बहुत रुचिली 19 मार्च 1978 को अंतिम सांस ली आकाश्वानी इस महाननेता को भावभी निशद्धांज ली देता है इसके साथ ही आजादी का सफर आकाश्वानी समाचार के संग शुंखला का ये अंक समाप्थ हुआ मिलते हैं कल अगली कड़ी में भावभी में